हाय गाइस, आज बात करते हैं कि Node JS क्या होता है। Node JS is a JavaScript run time built on Chrome's V eight JavaScript engine. तो Node JS एक रन टाइम इन्वायरमेंट है JavaScript के लिए, जो कि V8 engine पर बनाया गया है। अब इसको और डिटेल में समझाएंगे कि V8 engine क्या होता है, ये सारी मैं आपको बताऊंगा उसके ऑफिशियल साइट में ले जाकर, बट पहले Node JS को थोड़ा सा और क्लियर कर लेते हैं। Node JS आपको ये अलाउ करता है कि आप JavaScript रन कर सकते हैं सर्वर में। Node JS also provides library of various JavaScript modules which helps to develop web application. Node JS में आपको बहुत सारे अदर JavaScript मॉड्यूल्स मिल जाएंगे जिसका आप यूज़ करेंगे अपने वेब एप्लीकेशन को बनाने के लिए। कौन कौन से आपको मॉड्यूल्स मिलते हैं वह हम लोग धीरे धीरे आगे देखेंगे। इसका एक आपको डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा, उसमें बहुत सारे मॉड्यूल्स बनाए हुए हैं जो कि हमें मिलता है। लेकिन वो JavaScript का, माफ़ कीजिएगा, वो Node JS का कोड नहीं है, वह JavaScript का ही मॉड्यूल है जिसको हम लोग रन कर सकते हैं Node JS run time environment में। तो ये ध्यान में दिमाग में रखिए। Node JS को डेवलप किया था रायन ने 2009 में। Node JS कोई भी लैंग्वेज या फिर कोई भी फ्रेमवर्क नहीं है, ये रन टाइम इन्वायरमेंट है। इतना दिमाग में जरूर रखिए, वरना लोग कंफ्यूज करते हैं कि Node JS कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या फिर फ्रेमवर्क है जिसमें हम लोग कोड लिखते हैं, जिसका यूज़ करके हम लोग कोड लिखते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम लोग JavaScript का ही कोड लिखेंगे, बस उसको रन करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे Node JS का। तो JavaScript तो वैसे भी हमारा रन हो जाता है ब्राउज़र में, फिर Node JS को क्यों लग गया, क्या इसके एडवांटेजेस हैं वह देखिए। तो advantages of Node JS, open source है, इफिशियंट है, फास्ट है और हाईली स्केलेबल है, इवेंट ड्रिवन है और वेरी पॉपुलर है इंडस्ट्री में। तो ये सारी एडवांटेजेस आपको मिलेगी Node JS को। और आप सर्वर साइड का कोड लिख सकते हैं Node JS अगर आप यूज़ करेंगे तो। आप डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी बना सकते हैं JavaScript का यूज़ करके, आपको Node JS उसमें इस्तेमाल करना पड़ेगा। क्या क्या चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए अगर आप इस playlist को, पूरे playlist को फॉलो करना चाहते हैं, फिर Node JS को आप फॉलो करना चाहते हैं। Node JS की बात करूँ या फिर आप एक्सप्रेस की बात करें तो आपको क्या पहले से पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए JavaScript अच्छे तरीके से, डॉम मैनिपुलेशन वगैरह सब कुछ आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए। फिर आपको पता होना चाहिए NPM जो कि नोड पैकेज मैनेजर है, कैसे आप कोई पैकेज इंस्टॉल करते हैं, अनइंस्टॉल करते हैं, कैसे अपडेट करते हैं, आपका पैकेज डॉट जेसन फाइल क्या होता है, package lock dot JSON file क्या होता है, नोड मॉड्यूल्स फोल्डर क्या होता है, ये सारी चीज़ आपको पहले से आपको पता होनी चाहिए, तभी आप इस playlist को फॉलो कर सकते हैं। JavaScript का पूरा playlist मैंने बना के रखा हुआ है, Core JavaScript, Advance JavaScript, अगर आपको नहीं पता तो उसको फॉलो कर सकते हैं। NPM का एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है, कंप्लीट NPM की जानकारी उसमें, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और आपके पास NPM की जानकारी नहीं है तो सबका लिंक मैं दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप उसको फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं पता, बस ये दो चीज़ आपको जानकारी है तो आप Node JS में जंप कर सकते हैं और आसानी से सीख सकते हैं। बहुत ही ईजी, नोड एक्सप्रेस बहुत ही ईजी है, अगर उसको कंपेयर करें हम लोग अदर फ्रेमवर्क से, जो बैकएंड फ्रेमवर्क हैं उससे। तो जब एक्सप्रेस की बात करूँगा तो और मैं आपको बताऊँगा बैकएंड जो हमारा फ्रेमवर्क रहेगा एक्सप्रेस इसमें रहेगा, तो उसके बारे में और मैं आपको डिटेल में बताऊँगा, और फिलहाल के लिए नोड में ही रहते हैं। तो ये था इसका थियोरेटिकल पार्ट। मैं आपको WebSite में लेकर चलता हूँ जहाँ मैं आपको वी एट इंजन दिखाता हूँ, उसकी साइट दिखाता हूँ और Node JS की साइट भी आपको दिखाता हूँ। तो ये Node JS की Official WebSite आप देख सकते हैं, Node J S dot O R G. यहाँ से आप Node JS को डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं आपको बताऊँगा डाउनलोड इंस्टॉल कैसे करना है, लेकिन अभी नहीं। इसका Doc अगर आपको देखना हो तो आप यहाँ से डॉक्स में क्लिक करेंगे और हम लोग जो यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे sixteen point ten A P I ये वाला। तो इसका हम लोग डॉक्यूमेंटेशन यहाँ से आप फॉलो कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर बहुत सारे मॉड्यूल्स आप देख सकते हैं, एरर मॉड्यूल है, पाथ मॉड्यूल है, फाइल सिस्टम मॉड्यूल है। तो ये मॉड्यूल्स हमें मिलते हैं Node JS के थ्रू। है तो ये JavaScript का मॉड्यूल, बट इसको रन करेंगे Node JS का यूज़ करके तो हमें इसका आउटपुट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद ये बिल्ट ऑन है किसमें, वी एट एट इंजन में। वी एट एट इंजन क्या है, V eight eight is a Google's open source high performance JavaScript and web assembly engine. तो वी एट एट JavaScript और वेब वेब असेंबली इंजन है जिसको गूगल ने बनाया हुआ है और ये ओपन सोर्स है और इसको लिखा गया है सी प्लस प्लस का यूज़ करके। इसका यूज़ किया गया है क्रोम में और Node JS में, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कुछ देर पहले Node JS के डेफिनेशन में। यहाँ पर यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, it implements ECMAScript and web assembly and runs on Windows seven और लेटर मैक टेन पॉइंट ट्वेल्व प्लस में और लिनक्स सिस्टम में that uses this this A R M यहाँ लिखा हुआ है। बाकी हमें इसमें जाने की आवश्यकता नहीं है, हमें वी वी एट इंजन के डॉक्स में जाने की आवश्यकता नहीं है, हमें इसके बारे में जानकारी इतना ज़्यादा हासिल करने की आवश्यकता नहीं, इसको हमें देखना ही नहीं है। इसको मैं क्लोज़ करता हूँ, बस आपको बस जानकारी देना था कि यहाँ पर ये है। अभी तो मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और हम लोग हमारा जो मेन मुद्दा रहेगा अभी कुछ समय के लिए वो रहेगा Node JS पर, तो इस साइट पर रहेंगे हम लोग। तो ये पूरा इंट्रोडक्शन था Node JS का। अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसको डाउनलोड कैसे करना है और इंस्टॉल कैसे करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।